हम मोदी जी का नेतृत्व मानते हैं, मोदी जी के विचार मानते हैं। मोदी साहब को तीसरी बार प्रधानमंत्री करने के लिए हम लोग जितवा के लाएंगे।
हमारे साथ महाराष्ट्र सरकार के मंत्री shambhuraj desai हैं और कल महाराष्ट्र सरकार का अधिवेशन होगा, विशेष अधिवेशन है और मराठा समाज को आरक्षण देने के लिए है। सर, सबसे पहला सवाल यही, एक दिन का विशेष अधिवेशन आपने बुलाया है, क्या आप वो फुल प्रूफ जो आपको आरक्षण देना है, जो रिपोर्ट पिछड़ा आयोग ने सबमिट की है, वो आप दे सकेंगे?
देखिए, अभी कल एक दिन का आरक्षण, एक दिन का अधिवेशन जो है वो प्योरली मराठा आरक्षण के इशू में है और उसके लिए जो कमीशन का रिपोर्ट है वो कमीशन का रिपोर्ट गवर्नमेंट के पास आया है। उसके ऊपर और आरक्षण के बाजू में, आरक्षण के ऊपर हाउस में कल डिस्कशन चालू हो जाएगा। एक ही सब्जेक्ट कल के पूरे दिन के कार्यक्रम में रखा है, मराठा आरक्षण। इसके बाद जो भी गवर्नमेंट की राय है, जो भी गवर्नमेंट के फाइंडिंग्स हैं, वो हाउस में डिस्कस की जाएंगे और पूरी तरह से लीगल कंक्रीट, लीगल फ्रेम में बैठने वाला और किसी दूसरी समाज के, किसी दूसरी जाति के आरक्षण को, फैसिलिटीज को धक्का न लगाते हुए ये मराठा समाज का आरक्षण का इशू सॉल्व करने की हमारे प्रयास चल रहे हैं। अभी भी फाइनल हम लोग फिर से एक बार इसके ऊपर डिस्कशन करने के लिए बैठ रहे और मैं आपको इतना कहता हूं कि 101% किसी और को धक्का न लगते हुए मराठा समाज को आरक्षण देने का इशू कल के हाउस में डिस्कस करके उसको रिजॉल्व कर दिया जाएगा।
मराठा आरक्षण के जो नेता हैं मनोज जरांगे पाटिल, वो फिर से धमकी देते हैं कि हम बैठेंगे उपोषण पे। किस तरीके से देखते हैं सरकार की बात? आप बार-बार जो कम्युनिकेट करते हैं, वो फिर से आप एक बार उपोषण पे बैठने की बात करते हैं।
देखिए, मैं यही कहता हूं कि जरांगे पाटिल जी ने निगेटिव नहीं सोचना चाहिए। जो जो बातें पूरे मराठा समाज की तरफ से आई है उसको गवर्नमेंट ने पॉजिटिवली लिया है। जो जो बातें कोर्ट के सामने रखनी थी वो कोर्ट के सामने रखी है। जो जो जिसको जिस कमीशन को गठित करना था उस कमीशन को गठित किया है। जो सर्वे करना था वो सर्वे किया है। अभी कमीशन का फाइनल रिपोर्ट गवर्नमेंट के पास आया है। इसके लिए कल एक दिन का असेंबली का सेशन बुलाया है। इतना पॉजिटिव वर्किंग अगर गवर्नमेंट करती है तभी भी अगर जरांगे पाटिल जी कहते हैं कि ये नहीं हुआ तो मैं धरने पे बैठ जाऊंगा, उन्होंने निगेटिव सोचना थोड़ा सा रुकवा देना चाहिए, बंद करना देना चाहिए। गौ नहीं नहीं, हम उसको धमकी नहीं कहेंगे, हम यही कहेंगे कि उन्होंने निगेटिव सोचना बंद करना चाहिए। गवर्नमेंट पॉजिटिवली आगे जा रही है और देखिए जो भी करना है वो लीगल फ्रेम में बैठने वाला करना चाहिए। अगर वैसा नहीं होता है और कई कोर्ट में जाके वो अटक जाता है तो कोर्ट के सामने तो किसी का कोई चलता नहीं है। ये अपना डेमोक्रेटिक कंट्री है, अगर कोर्ट का डिसीजन फाइनल होता है। इसीलिए जो भी करना है वो लीगली कॉन्क्रीट करने का काम हमारा चल रहा है और हम हमारा यही गवर्नमेंट का कहना है कि कल के सेशन में ये मराठा आरक्षण का इशू पॉजिटिवली रिजॉल्व कर दिया जाएगा।
महाविकास आघाड़ी की हम सवाल इसलिए पूछ रहे हैं कि Seat Sharing को लेके खासकर मुंबई में उत्तर पश्चिम की लोकसभा सीट हो जिसमें गजानन कीर्तिकर है, या फिर साउथ बॉम्बे की सीट हो, उसमें लेके उनको अनबन है क्योंकि बीजेपी की वहाँ पे सीट है। ऐसे में कांग्रेस भी अपना दावा अभी से करने लगी है। आपके लिए कितना फायदेमंद हो सकता है महाविकास महायुति के लिए?
महायुति का महायुति देखिए, हम लोग पूरी तैयारी अभी से नहीं, पिछले एक डेढ़ साल से कर रहे। ये लोग तो अभी Seat Sharing की बात कर रहे, लेकिन हम लोग ने महायुति में ये तय किया है जिसके पास भी सीट जाएगी, Seat Sharing का इशू सीएम साहब, फडणवीस साहब और अजित दादाजी ये तीनों बैठ के फाइनल करेंगे। लेकिन जिसके पास जाती है, जिस पार्टी के कोटा में आती है, उसको जितवाने के लिए महायुति करके हम लोग ज्वाइंट एफर्ट्स करेंगे। हमारा यही टारगेट है, महाराष्ट्र में 45 प्लस एमपीज मोदी साहब को तीसरी बार प्रधानमंत्री करने के लिए हम लोग जितवा के लाएंगे। इसीलिए हमने हमारे में Seat Sharing का कोई इशू नहीं है, कोई विवाद नहीं है। जिनके पास है महाविकास आघाड़ी में वो विवाद करते बैठेंगे, हम लोग वो सीट जितवा के लाएंगे।
और दूसरा सवाल है कि अब अगर आपके साथ एक और साथीदार अगर मन से आ जाता है, जैसे कि बीजेपी के साथ उनकी बातचीत चल रही है, खबरें हैं, तो एक और आ जाने के साथ आप लोग की सीट को लेकर अनबन शुरू होगी?
नहीं नहीं, ऐसी नहीं है। जो भी मोदी साहब के नेतृत्व में काम करने के लिए तैयार है, जो जिसी जिसी पार्टी को भी इंडिया अलायंस में आने का है, जिसको भी मोदी जी का नेतृत्व मान्य है, उसको साथ में लेने के हम लोग, इसको साथ में लेने के लिए हम लोग कभी भी तैयार है। क्योंकि हम, मैंने अभी भी कहा 45 प्लस का हमारा टारगेट है, तो वो अचीव करने के लिए जो भी इकट्ठा आएंगे और जो भी कहेंगे हमारे, हम मोदी जी का नेतृत्व मानते हैं, मोदी जी के विचार मानते हैं, तो इसी को साथ में लेंगे हम। हमारा जो भी साथ में आएगा उसकी वजह से कोई Seat Sharing का विवाद नहीं खड़ा नहीं खड़ा हो जाएगा।
बस एक आखिरी सवाल आदित्य ठाकरे से जुड़ा हुआ, जो आदित्य ठाकरे ये भी कहते हैं कि मुख्यमंत्री रात में जाके ऐसी कौन सी खेती करते हैं, उनके हेलीकॉप्टर, दो हेलीकॉप्टर उनके खेत में उतरते हैं जबकि उनके यहाँ पे जाने के लिए रास्ता भी नहीं है। और सबसे बड़ा सवाल है, कहते हैं कि मुख्यमंत्री इस्तीफा दे, मैं उन्हीं के निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ूंगा। क्या मुख्यमंत्री उनकी चुनौती स्वीकार करेंगे?
देखिए, ये तो हम लोग पहले चुनौती मानते ही नहीं है। आदित्य ठाकरे जो कहते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी रिजाइन करके मैं उनके वहां से खड़ा रहूंगा, मैं आदित्य ठाकरे जी को ये पहले बार पूछता, पहले पहले ये पूछता हूं कि आप जब 219 में पहली बार विधानसभा में खड़े रहे, जो वर्ली कॉन्स्टिट्यूंसी का आपने स्वीकार किया निर्वाचन क्षेत्र करके, वहां के जो एमएलए थे सुनील शिंदे, उस, उनको रुकवा दिया गया, उनको टिकट नहीं दिया गया। दो साल बाद उनको विधान परिषद में लिया गया। वहां जो खड़े रहने वाले थे राष्ट्रवादी के कैंडिडेट, वो उस टाइम के राष्ट्रवादी के कैंडिडेट संचित भाऊ आयर, उनको Shivsena में लेके उनको एमएलसी का टिकट दिया गया। जो बीस बीस तीस तीस पचास पचास साल Shivsena का काम करते हैं, ऐसे लोगों को विधान परिषद नहीं दिया। और ये युवराज को चुन के आने के लिए इजी हो जाए, इसलिए दो दो विधान परिषद की जगह जिनको देनी पड़ती है, उन्होंने शिंदे साहब के नेतृत्व में बात करने का उनको अधिकार नहीं है। वो ऐसा कुछ बात करेंगे तो उसको हम लोग महत्व देते नहीं है। लेकिन जो शिंदे साहब के खेती के बारे में कहते हैं, वो मैं उस जिले का गार्डन मिनिस्टर हूँ, सातारा का। आदित्य ठाकरे, युवा ठाकरे जो युवराज है, वो कभी भी सातारा जिला में आए, मैं उनको लेके जाके दिखाऊंगा। दोनों बाजू से गांव को जाने के लिए रास्ता है, दोनों तरफ से नए ब्रिज का काम चल रहा है। और जो खेती शिंदे साहब की है वो एडवांस्ड खेती है, जहां केमिकल विरहित स्ट्रॉबेरी बनाई जाती, उगाई जाती है, ऑर्गेनिक स्ट्रॉबेरी उगाई जाती है। हल्दी का, हल्दी जो है उसका एक एडवांस्ड उधर का फसल लिया जाता है। अभी बाम्बू लागवड का एक बड़ा प्रोजेक्ट वहां पे लगाया है। वहां अपने मौसम्बी के पेड़ है, चिक्कू के पेड़ है, जो भी है अच्छा अच्छा फ्रूट्स वहां उसके पेड़ है। वो एक बार आदित्य ठाकरे जी मेरे साथ आए, मैं उनको खुद वहां जाके दिखाऊंगा कि कैसी एडवांस्ड खेती की जाती है। इसीलिए जो, जो आदित्य ठाकरे जी ने कभी खेती में सादा पाव भी नहीं रखा, वो अगर ऐसे किसान के बेटे का और किसान के परिवार से आए हुए मुख्यमंत्री के बारे में अगर ऐसा कहते तो ये किसी का सुन के बात करते हैं, उन्होंने कभी जाके देखा नहीं है। इसीलिए मैं उनको कहता हूँ एक बार आओ, आपको वहां जाके मैं सब एडवांस जो का जो भी फार्मिंग है उनका वो जाके दिखाऊंगा।
धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। कैमरामैन देवेंद्र के साथ समीर भिसे, IndiaTV, मुंबई।
लोकेशन चेंज।